तिहार जिल में रहते हुए ठगी करने के आरूपी सुकेश चंदरशेकर के शिकारों की लिस्ट में एक और बड़ा नाम जुड़ गया है न्यूस 18 के शंकर आरंद की रिपोर्ट ये है कि सुकेश पर लालू प्रसाद यादफ के करीबी आरज्यदी सांसत अमरेंदर धारी सिंग को करीबी 25 करोड रुपे का चूना लगाने का इलजाम लगा है बताया ये गया है सुकेश चंदरशेकर ने उन हस्तियों को ठगा जिनके खिलाब किसी थाने या फिर जांच अजनसी में कोई बड़ा मामना दर्च है इसी कड़ी में सुकेश को जेल में सांसत अमरेंदर धारी सिंग को खाद घोटाले में गिरफतार करने की जानकारी मिली उनके खिलाब CBI और ED दोनों एजनसिया जांच परताल कर रही है सूत्रों के मताबिक ये पता चलते ही सुकेश ने RGD सांसत के खिलाब जानकारी इकटा की और सांसत को फोन पर ये भरोसा दिलाया कि वो इस मामने में उनको क्लीन चिट दिलवा देगा बताया ये भी जा रहा है कि इस लालच में फसक सांसतने करोड़ों रुपे उसको भिजवा दिये हैं जिसका पता ED की जांच की दोरान चला है लहाजा जरूरत पढ़ने पर इस बामले में अमरेंदर धारी सिंग से पूचताच भी हो सकती है मुंबई में एक करोड़ लोगों को वाक्सीन लग गई और इसी के साथ ये ऐसा पहला जिला बन गया जहां एक करोड़ लोगों का वाक्सीनेशन पूरा हो चका है इनमें टीके की पहली खुराक लेने वालों की संख्या 78 प्रतीशत है एक वाक्सीनेशन सेंटर पर पहुंचे कुछ लोगों ने भी कूरणा का ठीका लगवाने पर जोर दिया मुंबई के बोड़ी वली में एक साथ मुनसिला इमारत में लगी आग को बुजा लिया गया है इस हाथसे में दमकल विभा का एक करमचारी घायल हो गया जिससे इलाज के लिए एस्पिताल में फ़र्ती करवा दिया गया यूपी की बधुरा में पुलिस और बदमाशों के बीच एक मुठफेड हुई जिसके बाद पुलिस ने एक लाग के इनामी अर्विंद समेच चार बदमाशों को गिरफतार कर लिया खबर है कि पुलिस ने इन बदमाशों के पास से 45 लाग रुपे भी बरामत किये अर्याना सरकार ने टॉक्यो पेरलंपिक्स में गोल्ड जीतने वाले निशानेबाज मनीश नर्वाल को 6 करोड और सिल्वर मेडल जीतने पर सिंगराज को 4 करोड रुपे का इनाम देने का एलान किया इसके अलावा दोनों खिलाडियों को सरकारी नौकी भी दी जाएगी अफगानिस्तान में लगाता चल रहे होनी संगष के बीच तालिबान सरकार के गठन की तैयारियों में जटे हुए है लेकिन सरकार की गठन से पहले तालिबान समर्थित एक मीडिया चैनल ने ऐसा वीडियो नेशनल टेलिविजन पर टेली कास्ट किया है जिसे देखकर हर कोई है इस वीडियो में तालिबान के उस गुरूर को दिखाया गया है जो अपनी ताकत के नशे में इस गदर चूर हो चुका है कि आत्म घाती दस्ते की भी खुले आंग नुमाईश कर रहा है अपकानिस्तान में सत्ता से पहले शक्ती प्रदर्शन कंधहार में हधियारों की नुमाईश तालिबानी ताकत का चौकाने वाला वीडियो अफगानिस्तान से आया ये वीडियो तालिबान के किसी आम जशन का नहीं है सत्ता को शकंजे में कसने से पहले ये तालिबान के शक्ती प्रदर्शन का वो वीडियो है जिसने इस वक्त हर किसी को चौका रखा है तालिबान समर्थेत, अलहजरत मीडिया ने तालिबान लड़ाकों की ताकत की नुमाइश का ये विडियो जारी किया है इस विडियो को तालिबान की विक्टोरिया फोर्स सीरीज का नया संस्करण बताया जा रहा है इस वीडियो के जरिये तालिबान ने ये साबित करने की कोशिश की है कि कैसे तालिबान के कबजे में आने के बाद अफगानिस्तान में आजादी का जश्न मनाया जा रहा है वीडियो में जहां अमेरिका को एहंकारी ताकत बताया गया है वहीं तालिबानी लड़ाकों की ताकत का बखान किया गया है। भले ही तालिबान इस तरह के शक्ती प्रदर्शन को महज एक जशन के तौर पर बता रहा है। लेकिन जानकारों की राय इस मामले में बिलकुल अलग है। उनके द्वारा पेश किये जाने वाले किसी भी चैलेंज का जवाब दे सकता है। पर जीत हासल की। खास बात ये भी कि इस वीडियो का अफगानिस्तान के नैशनल टेलिविजन पर प्रसारन भी किया गया। इस वीडियो की शुरुआत एक समारोह के साथ होती है। जिसमें तालिबान के सैन्य आयोग से जुड़े लोग मैदान में पहुंचते है। इस दोरान इन सभी को गार्ड आफ ओनर दिया जाता है। इसके बाद तालिबान सैन्य आयोग के प्रमुक मौलवी मौहमद याकूब मुजाहिद सभी तालिबानी लड़ाकों को समभोधित करते हैं। इस दोरान मंच पर बैठे तालिबानी नेता, सैन्य अधिकारी और परेड में शामिल सभी लोगों की पहचान छिपाई जाती है। बताया जा रहा है कि इन छिपे हुए चेहरों में वो तमाम आतंकी भी हो सकते हैं। जो लगातार अमेरिका और दूसरे मुलकों के निशाने पर रहे हैं। अलहजरत मीडिया द्वारा जारी किये गए इस वीडियो में आप ये भी देख सकते हैं। कि कैसे अलग-अलग गृप्स के तालिबानी लड़ाके मंच पर बैठे नेताओं के सामने से गुजर रहे हैं। और उन्हें सलामी दे रहे हैं। वीडियो में इनके बारे में ये भी बताया जा रहा है कि ये किसी भी हालत और किसी भी सेन्यो आपरेशन से निपटने में माहिर तालिबानी लड़ाके हैं। इस ग्रुप में वेस्ट कोट वाले स्कौरडन, तोप खाने, भारी कार बम को साधने वाले दस्ते, घुस बैठ ऑपरेशन को साधने वाले दस्ते, पैदल सेना दस्ता, लेजर गाइड़िट दस्ते, शेहरी कमांडो आपरेशन को साधने वाले दस्ते शामिल किये गए हैं साथी वीडियो में इस बात को भी बताया गया है कि कौन सा दस्ता किस आपरेशन में माहिर है वीडियो में उसके बाद परेड में गाड़ियों के उपर अत्या थोनिक आटोमेटिक राइफल अलग-अलग तरह के रॉक्ट लाउंचर गाड़ियों को धमाके से उड़ाने वाले पीले बॉम का जखीरा भी दिखाया गया है इतना ही नहीं इस वीडियो में हमलावरों के खिलाफ इस्तमाल किये गए तमाम हथ्यारों और तकनीक की भी नुमाईश की गई है इस वीडियो में प्रशिक्षे तालिबानी लड़ा के अलग-अलग रंकी वर्दी में दिखाई दे रहे हैं साथ ही ये सभी खतरनाग हथ्यारों से लैस है तालिबान के दुआरा परेड में कार बॉम को डिमांस्ट्रेट करना इस बात का इस परस्ट मैसेज है कि भविष्ट में भी तालिबान कार बॉमिंग का सुसाइट बॉमिंग का सहरा ले सकता है और इसके माध्यम से किसी भी शक्ती को किसी भी राईवल ग्रुप को टार्गेट कर सकता है कंधार में तालिबान के लड़ाकों की ये तस्वीरे अब दुनिया को धंका रही है कंधार की साटों पर तहिशत की परेड है अर्बो डॉलर के अमेरिके हथ्यारों के जखेरे पर सवार है तालिबान तालिबान के लड़ाकों का ये दिखावा वाकिए दुनिया भर की तमाम सेन्य ताकतों को ताकने पर मजबूर कर देता है कंधहर की सडकों पर तालिबान के लड़ाके अमेरिका की उन हमवी गाड़ियों के साथ परेड कर रहे हैं जिने हासल करना भी बड़े बड़े मुलकों के बस में नहीं तालिबान के लड़ाकों के हाथ में जो हत्यार नजर आ रहे हैं उनकी ताकत का अंदाजा पूरी दुनिया को है हमवीज जंगी गाड़ियों का एक लंबा सा काफिला तालिबानी लड़ाकों के कंधों पर अब अमेरिकी असॉल्ट ड्राइफल दुनिया के सबसे खतरनाक हत्यारों में शुमार अमेरिकी जंगी हेलिकॉप्टरों की कंधहार की गष्ट सल्वार कमीज पहनने वाले तालिबानी लड़ाके सजे अमेरिकी कमांडो युनिफॉर्म में आंखों पर चड़े संग्लाफ सर पर बुलिट डूफ हेलमिट अमेरिकी सैना ने करीब नौलग हत्यार छोड़े 208 विमान और हेलिकॉप्टर तालिबान के कबजिम 26 हेलिकॉप्टर एक साथ खड़े दिखे सेटलाइट तस्वीर में 23 A-29 लाइट अटाक विमान 60 ट्रांस्पोर्ट विमान जिसमें C-130, C-182, T-182 और AN-32 शामिन 33 AC-208 विमान 18 PC-12 सर्विलांस विमान 8 चालक रहित विमान ये वो तमाम साजो समान है जो अमेरिका ने अफगानिस्तान की सैना को कभी मोहिया कराया था लेकिन आब उन तमाम अर्बो डालोर के हत्यारों पर तालिबान का पर्चम लहरा रहा है और सोशल मीडिया पर ये विडियो वाइरल हो चुका है फोब्स का दावा है कि अमेरिकी रक्षा वे भाग पैंटागन के डिपार्टमेंट लॉजिस्टिक्स एजनसी यानी डियले के अंकड़ों पर यकीन किया जाए तो अमेरिका अफगानिस्तान में करीब 9 लाग हत्यार और फौजी उपकरण छोड़ कर भागाया है जिस पर अब पूरी तरह से तालिबान का कबजा हो चुका है चार ब्लेट वाला ब्लाक हॉक हेलिकाप्टर दुश्मन पर ना सिर्फ हवाई हमला करने में सक्षम है बलकि राहत और बचाव का काम करने में भी कारगर है ये अपने साथ तोप तक ले जा सकता है इसी तर्स पर C-130 होकिलस विमान ट्रांस्पोर्ट के काम आता है ये हमवीज युद्धक वाहन बम हमले या जैविक हमलों से वाजियों की हफाज़ाद करने में सक्षम है मॉबाइल स्ट्राइक फोर्स विकल भी सेनिकों के लिए कवच का काम करता है इस पर बारू भी सरंग फटने का असर तक नहीं होता ये वाहन मशीन गन और ग्रेनेट लांचर से लैस होता है अमेरिका ने कुल 33 ब्लाक हॉक हेलिकॉप्टर अफगान सेना को दिये थे लेकिन इन में से कितने अब तालिबान के कबजे में हैं इसकी पुश्टी करने वाला कोई भी नहीं अलबता तालिबान के पास हेलिकॉप्टर है इसकी पुश्टी तस्वीरे कर रही है दुनिया भर में किसी भी आतंग की संगठन के पास खुद की वायू सेना नहीं है कोचा तंकी संगठनों की पहुँच ड्रोन तक जरूर हो गई है लेकिन तालिबान अकेला संगठन है जिसके पास वायू सेना जैसी ताकत है और तस्वीरों ने इसकी तस्दीग भी कर दी सवाल जरूर है क्या तालिबान के लड़ाकों को इसके ट्रेनिंग हासिल है या वाकई इन्हें ट्रेनिंग की कोई जरूरत ही नहीं इनको अपरेट करने के लिए इनको दूसरे देशों की सोशल मीडिया पर जारी तस्वीरों की कवाही है कि तालिबानी लड़ाकों ने अपनी वेश भूशा तक बदल सलवार कमीज की जगा वर्दी दिखने लगी इनके हाथ में अब जंग लगे हत्यारों की जगा अध्या ध्याद्धनिक हत्यार है यह हत्यार अफगानी वाज़ से चीने गए है या अमेरिकी वाज़ के लोटने के बाद हत्या लिये गए मतलब साफ है कि यह तस्वीरे जाहिर कर देती हैं कि तालिबान के होसले भी बड़े हुए है और उनके पास अब हत्यारों का इतना बड़ा जखीरा है कि कई देश उनसे पनाह मांग सकते हैं टोक्यो परालिम्पिक्स में नौजा के डियेम सुहास अलवाई ने पुरुश सिंग गए सीम योगी आदितनाथ ने सुहास अलवाई को सिल्वर मेडल जीतने की बदाई दी और आज हम सब के लिए एक नई खुसकभरी आई है कि जिलादिकारी नौइडा जो इस पैरा ओलम्पिक में भाग ले रहे हैं उन्होंने आज पैरा ओलम्पिक में सिल्वर मेडल प्राप्त किया है मैं सी सुवास अलवाई को इसके लिए करता है वाप करता हो कि पत्नी रिटू शुहास ने सिल्वर मेडल चीतने पर नियोज जैटीन से खास बाटशित की हमारे साथ बाटशित करने के लिए मौजूद है है रितू सुहाज जोगी सुहाज सालवाई की पतनी है खुद पीस से सदिकार हैं सिल्वर जीता है टोक्यो पैरलंपिक में सबसे पहला रिएक्शन है यह फक्र का विशह है पुरे देश के लिए इस प्राउड फीलिंग और हम सब इसको आज शेयर कर रहे हैं यह मैं ही नहीं उनका इस सफर आपको बताता है इट इस लॉंग जर्नी पास्ट सिक्सियर इतना जो स्ट्राइब किया है उसका इट परडाम है अच्छा मैं बाचीत बाचीत हुई इंसे बास करें बना बस देखें रितू सुहास है जो की रियक्शन दे रही है सुहास एलवाई की जीत पर जो कि सिल्वर मेडल टोकियो पैरलेंपिक में जीते हैं कैमर पर संदिनेश देवरी के साथ जावीद मनसूरी निउस इट इन इंडिया नॉइडा यूपी के पीली भीट से खहरान करने वाला विडियो सामने आया वहाँ एक दरोगा और सिपाई पर आजो ड्राइवर से मारपीत का आरूप लगा बताया गया कि मारपीत के वक्त दोनों पुलिस वाले शराप के नशे में धुत्त थे जिनको वहाँ मौझूद कुछ लोगों ने रंगे हाथों पकड़ लिया और थाने ले जाने लगे जिसका इन पुलिस वालों ने विरोध किया वहाँ से सामने आई तस्वीरों में दरोगा लोगों से बचने के लिए धक्का मुक्की करते नज़र आए इसी बीच वहाँ मौझूद कुछ लोग इस पुलिस वाले का मोबाइल से वीडियो बनाने के लिए कहते हुए सुनाई दिये तब ही मोटर साइकल सवार भी वहाँ से गुजरे लेकिन किसी की भी हिम्मत दरोगा को पकड़ने की नहीं हुई जबकि सिपाही को लोगों ने पकड़ लिया और उसे खिंचते हुए थाने ले जाने लगे इस दुरान इस सिपाही ने अपनी पहचान छिपाने की बहुत कोशिश की मगर लोगों के आगे उसकी एक ना चली सड़क पर हो रहे सहंगामे को देख वहां लोगों की भीर जुड़ गई बताया गया कि ये पूरी घटा पीली भीत के गजरॉला थाने के पास की है मामले की गंभीरता को देखते हुए जिले के स्पी ने फॉरन दोनों आरोपी पुलिस वालों को सस्पेंड कर दिया पंजशीर पर कबजे के लिए खूरी जंग जारी है जितनी आसानी से तालिबान ने अफगानिस्तान पर कबजा किया था पंजशीर पर कबजा करना उसके लिए उतना ही मुश्किल होता जा रहा है क्योंकि पंजशीर की घाटी में NRF के लड़ाके उचाई वाले ठिकानों पर डेरा डाल कर बैठे हैं और उनसे निपटना तालिबान के लिए टेड़ी खीर साबित हो रहा है एक दिन पहले पंजशीर में जबदस्त जंग हुई गोलियों की तडड़ाहट और बमों की धमाकों से पूरी घाटी गुझ उठी खबर है कि तालिबान ने पंजशीर पर कबजे के लिए हमला किया था लेकिन उन्हें काम्याबी नहीं मिली एन आर एफ का दावा है कि उसने 200 तालिबानी पकड़े जबकि तालिबान के कई लड़ाकों की मारे जाने की भी खबर है हालकि इससे पहले तालिबान ने पंजशीर पर कबज़ा कर लेने का भी दावा किया था जिसके बाद काबूल में तालिबानी लड़ाकों ने जूश में फाइरिंग भी की थी उत्रप्रदेश में अगले साल होने वाले विधान सभा चुनाव को देखते हुए बीजेपी ने प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन बुलाया है आज 18 जिलों में सम्मेलन का आयोजन होगा सीम योग्या दितिनाथ शाम चार बजे वारानसी में सम्मेलन में भाग लेंगे तो वहीं यूपी के प्रभारी रादा मोवन सिंग प्रियाराज में जबकि यूपी बीजेपी अध्याक्षी स्वतंतर देव सिंग अयोध्या में सम्मेलन में शिर्कत करेंगे इसके अलावा डिप्टी सीम केशव प्रसाद मौरिया कानपूर और संगठन प्रदेश महामंत्री सुनेल बंसल लखनव में सम्मेलन में शामिल होगे खास बात ये है कि सम्मेलन 20 सितंबर तक चलेगा जिसका 403 विधान सभाव में आयोजन किया जाएगा चीन में राजधानी बीजिंग समेथ वहां के कुछ प्रांतों में फिर शुरू हुई जोरदार बारिश के बाद बार जैसे हालाद बन गए वहां के मौसम विभाग ने आने वाले कुछ दिनों के लिए भारी बारिश की चेतापनी जारी की और लोगों को अलट रहने के लिए कहा गया है क्योंकि बारिश है कि रुखने का नाम नहीं ले रही जिसकी तस्वीरे राजधानी बीजिंग से भी सामने आई जहां लगातार हो रही बारिश से लोगों की मुश्किले बढ़ गए वहां के एक इलाके के अंडर पास में इतना पानी भर गया कि सड़के ही दिखना बंद हो गई और वहां खड़े कुछ लोग इस पानी के आगे बेबस दिखाई दिये जबकि एक दूसरे इलाके में सड़कों पर इतना पानी भर गया कि कुछ गाड़ियां आधी रूबी नजर आई हाला कि जो लोग अपने घरों से कामकाज के लिए बाहर निकले उन्हें बारिश से बचने के लिए छाते का इस्तमाल करना पड़ा कमोबेश कुछ ऐसी ही तस्वीरे लिया ओनिंग प्रांथ से भी सामने आई वहां भी इतनी जोरदार बारिश हुई कि कुछ ही घंटों में रिहाईशी इलाकों और बाजारों की सूरत बिगड़ गई जिन सडकों पर गाड़ियां दोड़ा करती थी उन पर पानी का कबजा दिखा वहां से सामने आई एक तस्वीर में एक सामान ढोने वाली छूटी गाड़ी पानी में फसी दिखी जबकि एक कार को आठ नौ लोग पानी से बाहर निकालने की कोशिश करते हुए भी नजर आए तो वहीं एक स्कूटर सवार ने पानी से भरी सडक से गुजरने की कोशिश की तो उसकी जान पर बनाई लेकिन गनीमत रही कि वहां मौझूद एक पुलिस वाले ने किसी तरह उसे बचा लिया वहां के ज्यादातर हिस्सों में बार जैसे हाला दिखाई दिये इस बारिश के बीच चल रही तेज हवाओं ने भी लोगों की मुश्किले बढ़ा दी अभिनेता सिधात शुक्ला बामले में अब तक मौत की वज़ा साप नहीं हो पाई है न्यूज एटिंग की विवेग गुपता की रिपोर्ट है कि पोस्ट मॉटम की बाद अब इस मामले में केमिकल अनालिसिस का इंतजार है मतलब इससे ये पता चलेगा कि शरीर में जहर या उस जैसी कोई चीज तो नहीं क्योंकि सूत्रों की मुतारिक जिन डॉक्टर्स ने सिधार्थ का पोस्ट मॉटम किया है उनको मौत के पीछे कोई अननाचुरल वजा नहीं मिली है मतलब शरीर पर कोई चोट के निशान या जख्म नहीं मिले ऐसे में विसरा को केमिकल अनालिसिस यानि की जांच के लिए भेजा गया है ताकि ये पता चल सके कि 48 घंटे के अंदर उन्होंने क्या खाया था या कहीं किसी चीज का रियाक्शन या असर तो उनकी बॉड़ी पर नहीं हुआ इसके अलावा हिस्ट्रो पैथलोजिकल स्टडी की भी सला यही है कि जानकारी मिलेगी कि कोई बिमारी थी या नहीं और बताया जा रहा है कि जब तक ये सारी रिपोर्ट नहीं आएगी तब तक इस मामने में डॉक्टर भी अपनी तरफ से कोई राय नहीं देंगे सीम योगी आज यूपी के बार प्रभावित इलाकों का तौरा करेंगे सुभा साड़े नौ बजे सीम योगी महरी पूर जाकर बार प्रभावित इलाकों का जायजा लेंगे और बार प्रभावित लोगों को रहत सामागरी बाटेंगे इसके बाद योगी आदितिनाथ राप्ती नगर में बार प्रभावितों से मुलाकात करेंगे और लोगों को बार राहत किर देंगे इसके बाद योगी स्वचिता अभियान का निरिक्षन करेंगे इसके बाद सुभा 11.45 मिनट पर योगी आदितनाथ कॉरी राम के सर्वोधिय इंटरनल कॉलेज और फिर गोला के VSAV कॉलेज पहुँचकर बार प्रभाविश शेत्रों के पिडित परिवारों को खाने पीने का सामान भी बातेंगे प्रधान मंत्री दरेंद्र मोधी इस महीने अमारिका की दौरे पर जा सकते हैं खबर है कि प्रधान मंत्री मोधी इसी महीने अमारिका जा सकते हैं जो बाइटन की राश्टपती बनने के बाद पिया मोधी का ये पहला अमारी का दौरा होगा। चुनाप आयुक ने 30 सितंबर को पश्चिम मंगाल की खाली पड़ी विधानसबा सीटों में 3 सीट पर उपचुनाप कराने की घूशना की है। इनमें एक भवानीपूर विधानसबा सीट भी है। खबर है कि ममतब एनरजी इसी सीट से चुनाप लड़ सकती है। इसके अलावा ओड़ी शा की एक विधानसबा सीट पिपली में भी 30 सितंबर को ही वोटिंग होगी। इन सभी सीटों पर 3 अक्टूबर को वोटों की गिनती की जाएगी। पश्टि मंगार की कलियागंज सीट से बीजबी विधायक सौमेन रॉइव फिर टीमसी में शामल हो गए। एक अंसल्ट के सर्वे में तीसरे नंबर पर इटली के प्रदान मंत्री मारियो दुरागी हैं जबकि पाचवे नंबर पर अमेरिका के राश्च्रपती जो बाइडन है। उत्राखन की राजदानी देराधून में एक फाक्टरी में भीशन आग लगने के बाद अफ्रा तफ्री का माहौल बलिया। बताया गया है कि जिस वक्त आग लगी उस दुरान फाक्टरी के कुछ करमचारी भी मौजूद थे। चीड के पेड़ से निकलने वाला ज्वलनशील तरल पदार्थ होता है जिससे कई चीजे बनाई जाती है। इसी लीसी की वज़ा से आग तेजी से भढ़की जिसे भुजाने में दमकल करमियों के पसी ने छूट गए। बताया गया कि कुछ घंडे की मेहनत के बाद आग को पूरी तरह से भुजा लिया गया है। लेकिन तब तक पूरी फाक्टरी जल कर राख हो चुकी थी। हाग निकला। हाला कि बैंक के गार्डों ने पीछा कर आरोपी को पकड़ लिया। फिलाल पुलिस ने मामले में आगे की कारवाई शुरू कर दी है। अगरे लिवे कट पाम थे वहाँ इसको पकड़ लिया। उत्तप्रदेश की मुख्य मंतरी योगी आदितिना बाड प्रभावित इलाकों में पहुँचे और उन लोगों तक मदद पहुचानी की कोशिश की जिन्हों ने बाड में अपना सब कुछ गवा दिया। जिसकी एक तस्वीर सिधात ददर से भी सामने आई हैं जहां 200 गाउं बाड से प्रभावित हुए हैं। योगी आदितिनात महाराज गंज भी पहुचे जहां वो बाड से प्रभावित लोगों से मिले उनसे बाच्षित की और जरुत मंदों में खाने पीने का सामान भी बाठा। अपने दौरे की दौरान मुख्यमंत्री योगी आदितिनात ने गोरकपूर के उन इलाकों का हेलिकॉप्टर में बैठे बैठे जयसा लिया जो बाड की वज़े से बरबाद हो चुके हैं। लोगों की फसल से लेकर उनके मकान सब कुछ तभा हो गए। ऐसे हालात देखने के बाद वो हेलिकॉप्टर से नीचे उत्रे और नाओ की जरिये घुम घुमकर कई इलाकों का मौयना किया। इसके बाद वो बाड प्रभावित लोगों से मिलने पहुंचे। जहां उन्हों हें मुलाकात की दौरान एक बच्चे को गोध में उठा कर उसे खिलाना शुरू कर दिया। कुछ देर बाद एक दूश्रे बच्चे का हाथ पकड़ का थोड़ी दूर तक गए और उसे बिस्किट दिया। वहाँ भी उन्होंने जरुत मंदों की मदद के लिए उनमें खाने पीने का सामान बाटा। यूपी के कानपूर में गोविंद नगर थाना शेत्र के मार्किट मोस वक्त हड़कंप मच गया जब एक कपड़े की दुकान पर ग्राहक और दुकानदार के बीट जम कर मार्किट हो गया। दरसल ग्राहक कपड़ा वापस कर पैसे मांग रहा था। इसी को लेकर दोनों के बीच पहले कहा सुनी हुई और फिर देखते ही देखते मार्किट भी शुरू हो गई। वहां मौजुद कुछ लोगों ने इस मार्किट का वीडियो बनाया और फिर इसे सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया। फरजी पासपोर्ट और वीजा बनाने की मामले में दिल्ली पुलिस ने बड़ी कारवाई करते हुए दरजनों लोगों को गिरफतार कर लिया है। इसके साथ ही तन्वीर और सल्मान नाम के चार लोग शार जहां हूते हुए अर्मेनिया के लिये निकले। लेकिन वहां पहुँचने पर जब उनका वीजा चेक किया गया तो वो फरजी निकला जिसके बाद उन सब को गिरफतार कर लिया गया। और उनकी निशान देही बर दिल्ली पुलिस ने दो एजेंट को भी पकड़ा जिन पर पैसे लेकर फरजी पासपोर्ट और वीजा बनाने का आरोप है। और उसी के इशारे पर ये सारा गोरण धंदा चल रहा था। लेकिन पुलिस ने स्पेशल ड्राइव चलाकर बाकी एजेंट समेत महबूब को भी धर्द पोचा। इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम देने के लिए पोलिस ने देश के अलग-अलग शहरों में चाप मारी की थी। अलावा और कोई दूसरी जगा नहीं बची है। कभी जो ट्यूशन क्लास चलता हुथा और लेकिन अब उस इलाके में पूरा पानी-पानी है। इसलिए जगा कोई बचा नहीं है। अलावा टूसरी होची है।